प्यारे बच्चों, आज हम जो आठवीं कक्षा का पाठ बारह है, सुदामा चरित तो उसका प्रश्न अभ्यास भाग एक करेंगे। पहला प्रश्न है कविता से। सुदामा की दीन दशा देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई, अपने शब्दों में लिखिए। अब दीन दशा होता है गरीबी की दशा, मनोदशा होता है मन की स्थिति। जब श्री कृष्ण ने सुदामा को गरीबी की अवस्था में देखा तो उनके मन की स्थिति क्या हुई? तो आइए बच्चों इसका उत्तर जानते हैं। सुदामा की दीन दशा को देखकर श्री कृष्ण को अत्यंत दुख हुआ। दुख के कारण श्री कृष्ण की आंखों से अश्रुधारा बहने लगी। अश्रुधारा होता है आंसुओं की धारा। उन्होंने सुदामा के पैरों को धोने के लिए पानी मंगवाया, परंतु उनकी आंखों से इतने आंसू निकले कि उन्हीं आंसुओं से सुदामा के पैर धुल गए। बच्चों, अब दूसरे प्रश्न का उत्तर जानते हैं। तो दूसरा प्रश्न है, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। पंक्ति में वर्णित भाव का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। नैनन हमने पढ़ा था आंख, पग होता है पाँव। अब इस पंक्ति में वर्णित जो भाव है उसको हमने अपने शब्दों में लिखना है। हम कविता में पढ़ चुके हैं कि श्री कृष्ण ने सुदामा के पैर धोने के लिए परात में पानी मंगवाया था, परंतु उसको धोने के लिए श्री कृष्ण ने पानी से आवश्यक नहीं समझा और उनके इतने आंसू बह चले कि उन आंसुओं से ही सुदामा के पैर धुल गए। तो आओ बच्चों, इसका उत्तर इस तरह से है। प्रस्तुत दोहे में यह कहा गया है कि श्री कृष्ण ने अपने बाल सखा सुदामा के आगमन पर उनके पैरों को धोने के लिए परात में पानी मंगवाया, परंतु सुदामा की दुर्दशा देखकर उनको इतना कष्ट हुआ कि आंसुओं से ही सुदामा के पैर धुल गए, अर्थात परात में लाया गया जल व्यर्थ हो गया। अब तीसरे प्रश्न का उत्तर जानते हैं। तीसरा प्रश्न है, चोरी की बान में हो जो प्रवीणे। अब इसमें हमें पहले इसका भावार्थ समझना पड़ेगा। हमने जब कविता पढ़ी थी तो श्री कृष्ण ने जब देखा कि सुदामा ने कुछ अपने बगल में कोई पोटली छिपाई हुई है, तो श्री कृष्ण फिर उस समय कहते हैं कि मुझे लगता है कि जो भाभी ने हमें कुछ भेंट स्वरूप दिया है उसे तुम अकेले ही खाना चाहते हो। चोरी की आदत, बान मतलब आदत में तुम पहले से ही प्रवीण मतलब कुशल हो, चतुर हो।
अब इसके ऊपर प्रश्न पूछे गए हैं। क में पूछा है, उपयुक्त पंक्ति कौन किस से कह रहा है? ख में है, इस कथन की पृष्ठभूमि स्पष्ट कीजिए। ग में है, इस उपालंब उपालंब अर्थात शिकायत के पीछे कौन सी पौराणिक कथा है? तो क का क्या आएगा? यहाँ श्री कृष्ण अपने बाल सखा सुदामा से कह रहे हैं। बाल सखा होता है बचपन के मित्र, तो बचपन के मित्र हैं श्री कृष्ण के सुदामा, तो इसलिए यहाँ पे श्री कृष्ण ने अपने मित्र के लिए ये बात कही है। फिर ख में है, इस कथन की पृष्ठभूमि स्पष्ट कीजिए। सुदामा की पत्नी ने श्री कृष्ण के लिए भेंट स्वरूप कुछ चावल भिजवाए थे। संकोच व सुदामा श्री कृष्ण को यह भेंट नहीं दे पा रहे हैं, परंतु श्री कृष्ण सुदामा पर दोषारोपण करते हुए इसे चोरी कहते हैं और कहते हैं कि चोरी में तुम पहले से ही निपुण हो। तो इसकी पृष्ठभूमि इस तरह है से जोड़ी है श्री कृष्ण ने कि जब बचपन में वह गुरुकुल में इकट्ठे रहते थे तो जब गुरु माता उन्हें चने देती थी तो श्री कृष्ण कहते हैं कि उस समय भी तुम अकेले ही उन्हें खा जाते थे, इसलिए मुझे लगता है कि चोरी की आदत में अभी भी तुम निपुण हो। तो इस उपालंब के पीछे एक पुरानी कथा है। अब वही वाली जो मैंने सुना दी कि जब श्री कृष्ण और सुदामा आश्रम में अपनी अपनी शिक्षा ग्रहण कर रहे थे तो उस समय एक दिन वे जंगल में लकड़ियां एकत्र करने जाते हैं।
गुरु माता ने उन्हें रास्ते में खाने के लिए चने दिए थे। सुदामा श्री कृष्ण को बिना बताए ही चोरी से चने खा लेते हैं। उसी चोरी की तुलना करते हुए श्री कृष्ण सुदामा को दोष दे रहे हैं। तो ये जो पुरानी कथा यहाँ पे जुड़ी हुई है तो इसी का ही यहाँ पे वह वर्णन कर रहे हैं। तभी वह सुदामा को कह रहे हैं कि चोरी की आदत में आप पहले से ही निपुण हो। बचपन में भी आप कहते बिना बताए ही गुरु माता द्वारा दिए गए चने खा लेते थे और मुझे नहीं देते थे। अब बच्चों चौथा प्रश्न करते हैं। द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा मार्ग में क्या क्या सोचते जा रहे थे? वह कृष्ण के व्यवहार से क्यों खींच रहे थे? सुदामा के मन की दुविधा को अपने शब्दों में प्रकट कीजिए। खींचना होता है गुस्सा आना, दुविधा होता है मुसीबत। अब द्वारका से जब वापस आए सुदामा अपने गांव तो श्री कृष्ण ने उन्हें कुछ नहीं दिया, इसलिए उन्हें गुस्सा आ रहा था। तो आइए इसका उत्तर जानते हैं। द्वारका से खाली हाथ लौटते समय सुदामा का मन बहुत दुखी था। वे कृष्ण द्वारा अपने प्रति किए गए व्यवहार के बारे में सोच रहे थे कि जब वे कृष्ण के पास पहुंचे तो कृष्ण ने आनंद पूर्वक उनका आतिथ्य स्वीकार किया।
क्या यह सब दिखावटी था? वे कृष्ण के व्यवहार से खींच रहे थे, क्योंकि केवल आदर सत्कार करके ही श्री कृष्ण ने सुदामा को खाली हाथ भेज दिया था। वे तो कृष्ण के पास जाना ही नहीं चाहते थे, परंतु उनकी पत्नी ने उन्हें भेज दिया। उन्हें इस बात का पछतावा भी हो रहा था कि मांगे हुए चावल भी हाथ से निकल गए और श्री कृष्ण ने उन्हें कुछ भी नहीं दिया। बच्चों, अब पांचवा प्रश्न जानते हैं। अपने गांव लौटकर जब सुदामा अपनी झोंपड़ी नहीं खोज पाए, तब उनके मन में क्या-क्या विचार आए, कविता के आधार पर स्पष्ट कीजिए। आइए अब इसका उत्तर जानते हैं। द्वारका से लौटकर सुदामा जब अपने गांव वापस आए तो अपनी झोंपड़ी के स्थान पर बड़े-बड़े भव्य महलों को देखकर सबसे पहले तो उनका मन भ्रमित हो गया कि कहीं मैं घूम फिर कर वापस द्वारका ही तो नहीं चला आया। फिर सबसे पूछते फिरते हैं तथा अपनी झोंपड़ी को ढूंढने लगते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं मैं फिर से दोबारा से रास्ता भूलकर द्वारका ही तो नहीं पहुंच गया है, क्योंकि मेरी तो कहते गांव के बीच में ही एक टूटी फूटी झोंपड़ी हुआ करती थी जो मुझे अब नहीं मिल रही है, इसलिए वो गांव में सभी से ये सवाल पूछते हैं। तो बच्चों, ये उत्तर भी आपने जान लिया। आओ बच्चों, अब छठे प्रश्न का उत्तर जानते हैं। तो प्रश्न इस तरह से है, निर्धनता के बाद मिलने वाली संपन्नता का चित्रण कविता की अंतिम पंक्तियों में वर्णित है, उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो कविता में हमने पढ़ा था कि पहले सुदामा बहुत गरीब थे, लेकिन बाद में उन्हें सब कुछ मिल जाता है। फिर उन्होंने किस तरह से इस बात का वर्णन किया है, अब जानते हैं इसका उत्तर। निर्धनता के बाद श्री कृष्ण की कृपा से सुदामा को धन संपदा मिलती है। जहां सुदामा की टूटी फूटी सी झोंपड़ी हुआ करती थी, वहां अब स्वर्ण भवन शोभित है। स्वर्ण अर्थात सोने के। कहाँ पहले पैरों में पहनने के लिए चप्पल या जूते तक नहीं थे, और अब पैरों से चलने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि अब घूमने के लिए हाथी घोड़े हैं। पहले सोने के लिए केवल यह कठोर भूमि थी और आज कोमल सेज पर भी नींद नहीं आती है। कहाँ पहले खाने के लिए चावल या जैसे कोदा और सवा हमने उसमें पढ़ा था, जैसे जो अनाज स्वादिष्ट नहीं कहलाए जाते या अच्छे नहीं माने जाते हैं, वो भी नहीं मिलते थे, और आज प्रभु की कृपा से खाने को दाल, किशमिश या मुनक्का उपलब्ध है, परंतु कहते आज ये अच्छे नहीं लग रहे हैं। तो इस तरह से उन्होंने निर्धनता के बाद मिली संपन्नता का वर्णन किया है। तो बच्चों, आपको ये प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ आ गए होंगे। तो आप इन प्रश्नों के उत्तर को अपनी कॉपियों में साफ-साफ और सुंदर तरीके से लिखें और इनको याद भी करें।